नमस्कार, आज मेरा साथ वरिष्ठ राजनेता यशवंत सिन्हा है। अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार में विदेश मंत्री थे, वित्त मंत्री थे। सिन्हा जी धन्यवाद NewsClick को आपने समय दिया आपका। ये आज हम देश में एक अस्थिरता देख रहे हैं, हमारे युवाओं ने, हमारे छात्रों ने पूरा देश में देशव्यापी एक आंदोलन चल रहा है, ये नागरिकता कानून का खिलाफ जो संशोधन किया था भारत सरकार ने। तो आपका क्या लग रहा है कि ये जो आज हमारा युवाओं जो सड़क में लगे, आपको क्या वो सत्तर का दशक याद आ रहा है जो जयप्रकाश नारायण जी के नेतृत्व में भारतवर्ष के युवाओं ने उस समय इंदिरा गांधी का आपातकालीन स्थिति के पहले से शुरू हुई थी, बाद में भी हुआ, वही स्थिति में हम लोग आ रहे हैं कि हम वापस आ गए?
मैंने तीन चार दिन पहले एक ट्वीट किया था <clears throat> जिसमें मैंने कहा था कि this is the 1974 moment for the Modi सरकार, और मैंने ये भी ऐड किया था उसमें कि it is the beginning of the end. मैंने इसलिए इसमें कहा कि <clears throat> 1974 का आपने जिक्र किया, हम सब उस समय थे और मैंने बहुत नज़दीक से जेपी आंदोलन को देखा था, क्योंकि वह भी छात्र आंदोलन से शुरू हुआ। छात्रों के अंदर पटना में गुस्सा था, आ, कई बातों को लेकर वो नाराज़ थे। धीरे-धीरे करके वो जो आंदोलन शुरू हुआ उसमें और कई मुद्दे जुड़ते चले गए और एक देशव्यापी आंदोलन वो बन गया। तो आज की जो परिस्थिति है वो हमें आवश्यक रूप से उन परिस्थितियों की तरफ ध्यान ले जाती है जो 1974-75 में देखने को मिला था। और छात्र आंदोलन का क्या हश्र हो सकता है, देश के ऊपर कितना उसका असर पड़ सकता है, ये उस समय देखने को मिला। इंदिरा गांधी आप और हम जानते हैं कि बहुत ही पावरफुल, सशक्त देश की नेता थीं, प्रधानमंत्री थीं, और ऐसा लगता था कि उनको कोई छू नहीं पाएगा दूर दूर तक। तो वो दृश्य मुझे बिल्कुल आज सिनेमा के दृश्यों की तरह याद है।
आप उस समय सरकार में थे।
मैं उस समय सरकार में था, लेकिन मेरा बहुत निकट संबंध था जयप्रकाश नारायण जी के साथ, और मैं इसीलिए बहुत गौर से उन सब बातों को देख रहा था जो छात्र आंदोलन के समय में चल रही थी।
सिन्हा जी, एक बहुत फर्क है आज और चौहत्तर के बीच। आज लोकनायक जयप्रकाश नारायण की तरह इतना वरिष्ठ कोई राजनेता हम सामने हम नहीं देख रहे जो सबको एक साथ ले सकते, युवाओं को ले सकता, हर राजनीतिक दल जो एक समय आपको याद होगा भारतीय जनसंघ एक साइड में था और दूसरी साइड में आपका कम्युनिस्ट लोग थे जो वामपंथी थे, और जो इंदिरा गांधी को बाद में आपातकालीन समय के जब ख़त्म हो रहे, जब जब उस समय बाबू जगजीवन राम, हेमवती नंदन बहुगुणा एक साथ मिलके इंदिरा गांधी को विरोध किया। आज हम ऐसा कोई नेता सामने हम नहीं देख रहे।
नहीं, अचानक कोई नेता नहीं आएगा। जेपी भी अचानक नहीं आए, ये सब कुछ धीरे धीरे हुआ। और आ, <clears throat> मुझे लगता है कि हमें निराश होने की कोई आवश्यकता नहीं है। आज का जो छात्र आंदोलन है वो कहीं ज़्यादा व्यापक है, वाइड स्प्रेड है चौहत्तर की तुलना में। चौहत्तर में तो पटना विश्वविद्यालय से शुरू हुआ, फिर बिहार में फैला, हाँ, गुजरात में नवनिर्माण आंदोलन हुआ था।
और और गुजरात में भी हुई थी वहाँ पे।
तो वो आंदोलन धीरे धीरे करके पूरे देश में फैला था। यह आंदोलन आज का जो है पूरे देश में ऑलरेडी फैल चुका है। पूरे देश में नागरिकता संशोधन कानून को लेकर विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं और ख़ास करके विश्वविद्यालयों में, दक्षिण से लेके उत्तर तक, पूरब से लेके पश्चिम तक। तो इसलिए ये एक स्वतः स्फूर्त स्पॉन्टेनियस आंदोलन शुरू हो गया है। राजनीतिक दल आवश्यक रूप से इसमें शामिल हो गए हैं। कल राष्ट्रपति के पास भी विरोधी दल के नेता गए थे और मुझे लगता है कि धीरे धीरे अगर सरकार ने इस संशोधन विधेयक को वापस नहीं लिया, जैसी उसकी मंशा लगती है कि नहीं लेगी, तो यह आंदोलन जोर पकड़ेगा और हम इसका स्वरूप आने वाले दिनों में देखेंगे, नेतृत्व भी उभर कर सामने आ जाएगा।
यशवंत जी, एक चीज़ बहुत लोग को समझ में नहीं आ रही, ये सरकार छह महीना पहले भारी बहुमत से वापस आ गया, चुन के वापस आ गया, इतना हड़बड़ी में क्यों ये नागरिक कानून को संशोधन करने का ज़रूरत था? कि इसका कारण लोग समझ में नहीं आ रहे कि ये तो अभी साढ़े चार साल तक है सरकार का, अगर आप आने वाले चुनाव तो अभी साढ़े चार साल बाकी है, तो क्या इतना जल्दी थे सरकार को ये सारे कानून लाने के लिए?
देखिए, एक तो है कि किसी ने सरकार को समझाया होगा कि जितने अप्रिय कदम हैं उनको तुम पहले साल में उठा लो। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने धारा 370 कश्मीर का ये किया, फिर उसके बाद उससे संतुष्ट नहीं हुए तो ये काम किया इन्होंने। आ, ये जानते थे कि इसकी प्रतिक्रिया होगी। कश्मीर में हम प्रतिक्रिया देख रहे हैं, देश में प्रतिक्रिया देख रहे हैं और मुझे लगता है कि इसको समझने के लिए इस बात को ध्यान में रखना आवश्यक है कि इस सरकार के हर के हर कदम के पीछे एक मंशा है। वो मंशा है कि कोई तात्कालिक चुनाव हो उसके साथ उसको लिंक करो।
मतलब आप कह रहे हैं कि झारखंड के चुनाव के साथ इसका कोई संपर्क
जैसे कि 370 का संबंध था महाराष्ट्र और हरियाणा के चुनाव के साथ, उसी तरह इसका संबंध था झारखंड के चुनाव के साथ। और उसके अलावा आप देखिए कि ये ये एक देश को अस्थिर करके रखना चाहते हैं, ध्यान बांट कर रखना चाहते हैं, ताकि जो मौलिक मुद्दे हैं,
है? जैसे अर्थव्यवस्था, जैसे बेरोजगारी,
जैसी अर्थव्यवस्था, हाँ, उसकी तरफ से ध्यान लोगों का हट के रहे। और आप देखिए कि पिछले कई दिनों से पूरे न्यूज़पेपर्स में, मीडिया में, टेलीविज़न चैनल्स में क्या खबर आ रही है, आज यहाँ घटना घटी, आज वहाँ घटना घटी। अर्थव्यवस्था की जो हालत है उसकी तरफ से ध्यान बट गया लोगों का। तो ये दूसरी मंशा है सरकार की। तीसरी मंशा जो है, जो आपने कहा कि साढ़े चार साल बचे हैं चुनाव में, ये जो नागरिकता संशोधन विधेयक आया है ना, ये उस घाव की तरह है जो बदन में हो जाता है और आसानी से समाप्त नहीं होता है, ख़त्म नहीं होता है। वो ऐसा रहता है कि जब चाहो तो उसको कुदेर दो, जब चाहो तो सोर, बिल्कुल अंग्रेजी का शब्द है फेस्टरिंग सोर, उसको जब चाहो तो कुदेर दो।
आप आप कह रहे हैं ये फेस्टरिंग सोर,
अब आज जैसे मामला सुप्रीम कोर्ट में आया,
तो सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि हम आ, कोई इस पे हम कोई रोक नहीं दे रहे और ठीक है जनवरी महीना का 22 तारीख का हम देखेंगे ये सारे जो याचिका है।
हाँ, लेकिन सरकार ने क्या कहा? सरकार की तरफ से ये कहा गया कि कानून तो लागू ही नहीं हुआ अभी, तो स्टे कहाँ सवाल उठता है। कानून लागू करने के लिए जो प्रक्रिया होती है राष्ट्रपति के की मंजूरी मिलने के बाद, वो प्रक्रिया सरकार ने पूरी नहीं की है। तो लागू तो नहीं है, पास हो गया, कानून बन गया, लेकिन अभी लागू नहीं किया गया है सरकार के द्वारा, नोटिफाई नहीं हुआ है। तो सरकार ये बचाव अपना कर सकती है सुप्रीम कोर्ट में कि हमने लागू नहीं किया है इसलिए स्टे नहीं होना चाहिए। लेकिन फिर भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि हम इस विषय को की भी जांच करेंगे कि स्टे करने की आवश्यकता है कि नहीं है। और मुझे लगता है कि मामला सुप्रीम कोर्ट में गया, लेकिन धरातल पर, ज़मीन पर जो स्थिति है उसमें तत्काल कोई सुधार अभी नहीं होने वाला है, क्योंकि 22 जनवरी को सुप्रीम कोर्ट फिर इसको हियरिंग करेगी।
आपने बहुत सारे मुद्दा उठाया, मैं एक एक करके हम पहले ले रहा हूँ। पहले हम महाराष्ट्र की बात करते हैं। सब लोग आश्चर्य हो गए थे, ठीक है अब मान लिया कि शिवसेना और भारतीय जनता पार्टी के बीच जो गठबंधन थे वो चुनाव का पहले थे, मगर ठीक है बाद में वो, मगर रात का बारह बजे प्रधानमंत्री कैबिनेट का सारे क्षमता अपने आप को ले गया, राष्ट्रपति को सुबह छह बजे या साढ़े पाँच बजे आपने जगा दिया, आपने दस्तखत किया। अब मुंबई में राज्यपाल का बोला कि इनको शपथ ग्रहण कीजिए, और फिर अस्सी घंटा के बाद क्या हुआ, वही मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस को इस्तीफा देना पड़ा। तो एक तरह से क्या लग रहा है सरकार क्या एक तरह से लोग बेवकूफ़ी की कि आपको मालूम है आपका बहुमत नहीं है, अजीत पवार का बात आप विश्वास करके ये सब आपने किया और बाद में इसका आपने देख रहे इसका नतीजा क्या आया, सब लोग कह रहे हैं कि आप क्यों कर रहे हैं इसे।
देखिए, जो गलती एक भी कोई भी आदमी करता है, आप करते हैं, हम करते हैं, वो शायद इस विश्वास के अंतर्गत करते हैं कि हम गलती नहीं कर रहे हैं। कभी-कभी जानबूझ के भी गलती करते हैं। मैं मानता हूं कि महाराष्ट्र का जो मामला जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, वो जानबूझ के गलती का मामला था। सरकार में बैठे लोग जानते थे कि इसका हश्र यही होगा, लेकिन कहीं ना कहीं उनको ये विश्वास था, ये उम्मीद थी कि एक दफ़ा उनकी सरकार बन जाती है और देवेंद्र फडणवीस को मुख्यमंत्री के का शपथ दिला दिया जाता है तो वो एमएलएज को तोड़ देंगे। विपक्ष के एमएलए जितने थे दूसरे दलों के, हाँ, कई जगह किया, और उनको ये विश्वास था कि अब सरकार बन गई, अब उनके उन एमएलएज के पास कोई आ, दूसरा अवसर नहीं है, कोई विकल्प नहीं है, इसलिए हम उनको तोड़ लेंगे।
जैसे उन्होंने कर्नाटक में किया, गोवा में, मणिपुर में,
ये नहीं कर पाए क्योंकि वहाँ पर उनकी टक, उनका टक्कर ऐसे नेताओं से था जो बहुत ही परिपक्व थे और जिन्होंने अपने फ्लॉक को बचा कर रखा हुआ रखा।
जो
इन्होंने कोशिश नहीं की, ऐसा नहीं हुआ, कोशिश इन्होंने भरपूर की, लेकिन ये तोड़ नहीं पाए।
वो जहाँ कर्नाटक में सफल हुई थी यहाँ पे नहीं हो पाए।
हाँ, या नहीं हुए।
अच्छा, ऐसा है, देखिए एक चीज़ और, आज क्या महाराष्ट्र का जो आज जो आपका उद्धव ठाकरे का सरकार वहाँ पे है, उनका क्या क्या उन्होंने क्या वो आरे जो जंगल में बोला कि और पेड़ यहाँ पे नहीं कटेंगे, जो भीमा कोरेगांव का जितने सारे मामला है वो बोला वो ख़त्म कर दो, जो बुलेट ट्रेन के बाद है वो वो कार्यक्रम भी बंद रोक रखा है। मगर और एक बहुत बड़ा मुद्दा है कि ऐसा हो सकता है कि अलग-अलग विचारधारा का राजनीतिक दल, शिवसेना, Congress अलग-अलग विचारधारा है, एक दक्षिणपंथी है, एक आप कहते हैं बीच में है या वामपंथी है। आप जानते हैं जब बाबरी मस्जिद बानवे साल में बाल, बाला साहब ठाकरे ने गर्व से कहा हाँ हमारा व्यक्ति ने बाबरी मस्जिद तोड़ा, फिर आपका हिंदू मुसलमान दंगा हुई थी दिसंबर बिरानवे में, तिरान, जनवरी तिरानवे में, ये सब के बाद अलग अलग विचारधारा का राजनीतिक दल एक साथ आ रहे हैं। तो एक तरह से ये एक सुविधावादी गठबंधन है, एक एक ही लक्ष्य है कि आप किसी वक्त भी मोदी सरकार, Amit Shah, Narendra Modi को बाहर रखिए सत्ते से। तो ये ऐसा गठबंधन कितने दिन टिकेगा?
देखिए, दो तीन बातें मैं कहना चाहूँगा। एक तो जिस बाबरी मस्जिद विध्वंस की बात आप कर रहे हैं, वह सत्ताईस अट्ठाईस साल पुरानी बात हो गई। लगभग तीन दशक उसके बीत गए। इसी बीच में बहुत परिवर्तन हुआ है देश की राजनीति में भी, नेताओं में भी, काफ़ी कुछ बदल गया है। इसलिए बहुत सारी पुरानी बातों को लेकर हम बैठेंगे तो शायद हम सही नतीजे पर नहीं पहुंच पाएंगे। दूसरी बात मैं कहना चाहूँगा कि जब एक खंडित जनादेश आता है तो खंडित जनादेश के बाद राजनीतिक दलों का ये कर्तव्य बनता है कि वो कोशिश करें कि सरकार बन जाए, क्योंकि हर दो महीने तीन महीने पर चुनाव कराना उचित नहीं है। तो वहाँ पर भी एक कोशिश राजनीतिक दलों ने की, जिसका स्वरूप सरकार के रूप में आज हम देख रहे हैं। तीसरी बात जो मैं कहना चाहूँगा वो ये कहना चाहूँगा कि इन सब के पीछे एक घमंड है। जो आज सरकार में बैठे लोग हैं, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, पार्टी के प्रेसिडेंट, इन लोगों के अंदर एक घमंड है कि तुम हमारा कुछ बिगाड़ नहीं सकते हो, जो करना है करके देख लो, कुछ बिगाड़ नहीं सकते हो।
और मैं गलत मानने के लिए तैयार नहीं हूँ। नोटबंदी कहिए, जीएसटी कहिए, 370 कहिए और आज आप CAA कहिए।
हाँ, तो इसलिए इस परिस्थिति में कुछ अजीबोगरीब बातें होंगी। जैसे आपने कहा सेना और Congress ऐसे साथ आ गए। अब जो लोग इसका जिक्र करें कि सेना और Congress कैसे साथ आ गए, वो एक मिनट के लिए भूल जाते हैं इस बात को कि बीजेपी ने पीडीपी के साथ गठबंधन किया हुआ था कश्मीर में। और मैं आपको बताऊं कि हमारे यहाँ झारखंड में चुनाव हो रहा है, मेरे ही पुराने लोकसभा क्षेत्र में एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है जिसमें इन्होंने Congress का जो विधायक था, सिटिंग एमएलए, उसको तोड़कर बीजेपी में ले आए। बीजेपी का जो पूर्व विधायक था वो फिर Congress में चला गया। Congress और बीजेपी में जो आज टक्कर है वहाँ पर, वो Congress का सिटिंग एमएलए और बीजेपी का पूर्व एमएलए। पार्टी सिस्टम कहाँ है इसमें? मेरा तो ये सीधा चार्ज है कि बीजेपी ने हमारे देश में के लोकतंत्र में पार्टी सिस्टम को समाप्त कर दिया।
आपने झारखंड का बात किया, क्या होने वाले हैं इस बार, क्या लग रहा है? आपने पहले भी कहा कि ये जो नागरिक नागरिकता कानून में जो संशोधन लाया, इसका वो झारखंड का चुनाव के ऊपर लक्ष्य लगाता है, जैसे कश्मीर 370, महाराष्ट्र चुनाव, और उससे पहले भी जब आम चुनाव हुई थी पुलवामा, बालाकोट, तो आपका क्या लग रहा है, क्या नतीजा होने वाले हैं? हम तो कुछ दिन के बाद हमें मालूम मालूम
देखिए, मैं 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 इस मैं इस बात को दोहरा रहा हूँ, इसलिए दोहरा रहा हूँ कि आप महाराष्ट्र के चुनाव को निकालें, आप हरियाणा के चुनाव को निकालें और झारखंड के चुनाव को निकालें। जब भारतीय जनता पार्टी के नेता जाते हैं वहाँ पर, जिसमें प्रधानमंत्री भी शामिल हैं, गृह मंत्री भी शामिल हैं, रक्षा मंत्री भी शामिल हैं, जो आज तीनों मेजर स्टार प्रचारक हैं, तो ये यही ये लोग स्वयं ही इन मुद्दों को उठाते हैं कि देखा हमने ऐसे कर दिया, देखा हमने वैसे कर दिया। झारखंड में क्या हो रहा है उसकी उसका जिक्र कम होता है, और हमने कश्मीर में क्या कर दिया, हमने नागरिकता संशोधन में क्या कर दिया, हमने राम मंदिर को लेकर क्या कर दिया, यही सब जो भावनात्मक मुद्दे हैं उनको उठाकर वो वोट लोगों का मांगते हैं। तो ये स्वयं वो लोग उठा रहे हैं, मैं सिर्फ दोहरा रहा हूँ उस बात को कि इसके लिए इन्होंने किया। झार जो महाराष्ट्र का चुनाव हुआ और हरियाणा का चुनाव हुआ, उसमें जो चुनाव के पहले भारतीय जनता पार्टी का नारा था, इस संख्या के पार हरियाणा में, उस संख्या के पार महाराष्ट्र में, और दोनों के पीछे जो था दो तिहाई बहुमत हम लाएंगे अपने आप, शुद्ध विशुद्ध हम मेजॉरिटी लाएंगे महाराष्ट्र में अपने आप, वो नहीं हुआ। तो ये जो इस तरह
तो मतलब आप जैसे कह रहे हैं कि जो राष्ट्रीय मुद्दा है और जो स्थानीय मुद्दा है, आप देख रहे हैं ये ये आम चुनाव का पहले भी हमने दिसंबर आपका 2018 में मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ और फिर यही राज्यों में लोकसभा चुनाव में देख आप देखा किस तरह से लोग भारतीय जनता पार्टी को वोट मिला,
स्वीप, हाँ हाँ, तो लोग लोग इसलिए एक बात जो हम लोगों को स्वीकार करना चाहिए कि आज हमारा जो वोटर है वो इतना इंटेलिजेंट हो गया है, समझ इतना समझदार हो गया है कि वो लोकसभा और विधानसभा के चुनाव में अंतर करना जानता है।
समझदार।
इस बात को भी जानता है कि ना वहाँ मोदी ना Amit Shah मुख्यमंत्री बनकर आने वाले हैं, और इसीलिए हरियाणा के चुनाव में भाजपा को बहुमत नहीं मिला, महाराष्ट्र के चुनाव में भी भाजपा को अकेले बहुमत नहीं मिला। और आपने झारखंड की बात की, जितनी रिपोर्ट हमारे पास है उसके मुताबिक झारखंड में भी भारतीय जनता पार्टी को बहुमत नहीं मिलने वाला है। आजसू से उनका गठबंधन टूट चुका है और कई लोगों का मानना है कि भाजपा की सरकार भी नहीं बनेगी।
चलिए 22 तारीख को हमें पता चलेगा। थोड़ा बहुत हम कश्मीर के बारे में आपसे सवाल उठाना चाहता हूँ। ये जो इसके पीछे क्या है? ये सिर्फ तो महाराष्ट्र चुनाव नहीं हो सकता है। भारतीय जनता पार्टी आज ने बहुत दशक से कह रहे कि 370 हटाना चाहिए, मगर जिस समय इन्होंने किया और आज देखिए अभी भी फारूक अब्दुल्ला जैसे व्यक्ति अभी भी गिरफ्तार करेंगे हैं। और आपने बहुत बड़े बड़े बात किया कि यहाँ का जो अर्थव्यवस्था में एक सुधार आएगा, और वहाँ का लोग कह रहे हैं, वहाँ का जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स का जो प्रेसिडेंट है, ये ये पाँच अगस्त से आज तक कम से कम अट्ठारह हज़ार करोड़ का वहाँ का लोगों का वेब वो जो कारोबार करते हैं उनका नुकसान हुई है। आज भी अपना वहाँ पे इंटरनेट शुरू नहीं किया। तो आपने वहाँ एक बार नहीं बहुत बार एक आपने जाने का कोशिश किया, फिर आपने किया, आपने वहाँ का फैक्ट फाइंडिंग भी तैयार किया। कश्मीर का स्थिति आप क्या देख रहे हैं अभी इस वक्त?
बहुत भयावह, बहुत ही भयावह स्थिति है। पहले तो मैं सितंबर के महीने में जाना चाहता था तो उन्होंने मुझे एयरपोर्ट से ही वापस कर दिया। फिर हम लोग अभी नवंबर के महीने में वहाँ पर गए। इस बार जाने दिया, लेकिन श्रीनगर के बाहर नहीं जाने दिया। और लगभग उसका नतीजा हुआ कि हम होटल में ही बंद रहे और वहाँ पर जितने लोग आए उनसे हमारी बातचीत मुलाकात हुई। लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि एक fair cross section of public opinion से हम वाकिफ़ हुए और उसी के आधार पर मैं कह रहा हूँ कि वहाँ की स्थिति बहुत भयावह है। इस सेंस में है कि देखिए, अक्सर हम इस बात को भूल जाते हैं कि टेलीफोन नहीं चालू, सेल फोन नहीं चालू हुए, एसएमएस नहीं हुआ, इंटरनेट नहीं हुआ, इन सब का असर तो आज के मॉडर्न सोसाइटी में पड़ता ही पड़ता है।
इंटरनेट ने,
लेकिन सबसे बड़ा, दुकानें खुली नहीं खुली, पब्लिक ट्रांसपोर्ट चला कि नहीं चला, सब हाँ काम काम कर रहे हैं कि नहीं, सरकारी हाँ सरकारी विभाग काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, वो सब अपनी जगह पर दुरुस्त है।
अस्पताल ठीक तरह से काम नहीं कर रहे, अदालत ठीक तरह से नहीं,
लेकिन लोगों के दिल के ऊपर जो चोट है, मन के ऊपर जो चोट है, उसको आप कौन से इंस्ट्रूमेंट से आंकेंगे? मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो कदम उठाए गए, आपने कहा भाजपा का ये था कि 370 को हम हटाएंगे संविधान से, ये भी कभी समय से था।
ये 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 भारतीय जनसंघ के समय से
कभी ऐसा भी था क्या कि हम कश्मीर को दो भाग में विभाजित करके यूनियन टेरिटरी बना देंगे?
यूनियन टेरिटरीज बना देंगे,
35 से जिसका कोई न कोई स्वरूप हर राज्य में देखने को मिलता है उसको भी हटा देंगे, ये कहाँ से आ गया? तो ये जो हैं, ये इन्होंने इसलिए इसको किया है कि तुम बहुत समझते हो अपने को, हम तुम्हें दुरुस्त कर देंगे। ये जो है ना, ये जो है कि हम तुमको ठीक कर देंगे, तुमको दुरुस्त कर देंगे और उसके लिए बातचीत नहीं करेंगे, हम हथौड़ा चलाएंगे, ये है इस सरकार की फितरत।
तो ये तो तानाशाही से भी खराब है, एक तरह से फांसीवाद है जो जर्मनी में हम तीस का दशक में।
बिल्कुल बिल्कुल है। आप जाके कश्मीर में देखिए कि आज वहाँ पर भारत का एक भी मित्र, भारत का एक भी चाहने वाला नहीं मिलेगा आपको। मैं कश्मीर घाट की बात कर रहा हूँ, जो एक बड़ा भारी वहाँ पर आ, पहले तो प्रो इंडियन एलिमेंट्स थे, फिर एक बड़ा भारी न्यूट्रल समुदाय था, वो सब खत्म हो गया। ये जो पॉलिटिशियंस को आपने डिस्क्रेडिट करके और अब जेल में डाल के रखा हुआ है, फारूक अब्दुल्ला और महबूबा जैसे, जिनके साथ हाँ सरकार बनाने में और सरकार चलाने में आपको तनिक भी संकोच नहीं हुआ, उसको आपने जेल में डाला हुआ।
जिनके साथ आपने सरकार बना,
क्यों जेल में डाला हुआ है कि वो एंटी नेशनल है। फारूक अब्दुल्ला और नेशनल कॉन्फ्रेंस, हम अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में हमारे सहयोगी दल थे, उनको डाला हुआ है। आज आपने सब देशद्रोही,
सब देशद्रोही बन गया। जो आज जो मोदी सरकार Amit Shah के खिलाफ एक शब्द कहेंगे वो सब पाकिस्तानी या देशद्रोही।
आप देशद्रोही हैं, मैं देशद्रोही हूँ, फारूक अब्दुल्ला देशद्रोही हैं, सब लोग देशद्रोही हैं, खाली इन दोनों को छोड़कर।
आप देखिए अभी क्या होने वाले है कश्मीर में, बहुत लोग कह रहे हैं और कोई नहीं चाहते हैं ऐसे, और लोगों का डर है, एक आशंका है कि ये कश्मीर का घाटी एक तरह से फ़लस्तीन जैसे, पैलेस्टाइन जैसे दशकों से एक एक कॉन्फ्लिक्ट जोन बन गया। आज आप जानते हैं, हम जानते हैं, सब लोग जानते हैं कि कश, कश्मीर का एक जियोपॉलिटिकल एक सिग्निफिकेंस है, बहुत बहुत महत्वपूर्ण जगह है। और चीन एक साइड में, पाकिस्तान इस साइड में, आप क्या देख रहे हैं, क्या होने वाले हैं?
देखिए, अब वो फ़िलिस्तीन बने कि नहीं उस पर मैं अभी आज कोई टिप्पणी नहीं करना चाहता हूँ, लेकिन ये बात लंबी चलेगी, ये मैं कुछ ही कुछ विश्वास के साथ आपसे कहना चाहता हूँ। आज सरकार ये कह रही है कि हमने एक भी गोली नहीं चलाई, सरकार ये कह रही है कि सब कुछ नॉर्मल है, कुछ भी नॉर्मल नहीं है कश्मीर में। कश्मीर के लोगों से बातचीत कीजिए तो आपको पता चलेगा कि कुछ भी नॉर्मल नहीं है। जहाँ बच्चे स्कूल नहीं जा रहे हैं वो नॉर्मल है, जहाँ पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं चल रहा है वो नॉर्मल है। हम पुलवामा जाना चाहते थे, हमारे पास लिखित में एसएसपी सिक्योरिटी श्रीनगर का खत आया जिसमें उन्होंने कहा कि there is impending threat of terrorist attack. तो आपने तो कहा कि धारा 370 हमने समाप्त किया टेररिज्म ख़त्म करने के लिए, और टेररिज्म ख़त्म भी हो गया कश्मीर से, तो फिर वो इम्पेंडिंग टेररिस्ट अटैक कहाँ था? लेकिन वो बात छोड़िए, कश्मीर आज शांत है, बट मैं मानता हूँ कि this is a strategic restraint.
सोची समझी पॉलिसी है कश्मीर के लोगों की कि हम आज के दिन खामोश रहेंगे, हम कोई उत्पात नहीं करेंगे, कोई तोड़फोड़ नहीं करेंगे, लेकिन भारत सरकार के साथ सहयोग भी नहीं करेंगे और हम भी लंबा खींचेंगे, देखते हैं तुम कितना लंबा खींचते हो।
एक बार हम वापस आ जाते हैं वो नागरिक कानून का जो संशोधन इन्होंने किया, जो आसाम में आंदोलन हुआ, जो उत्तर पूर्व इलाका में त्रिपुरा, मेघालय में शुरू हुई, आज हम देख रहे हैं भारतवर्ष का अलग अलग राज्यों में वहाँ का केंद्र राज्य सरकार कह रहे हैं हम लागू करने के लिए तैयार नहीं है, और केंद्र सरकार बोल रहे हैं आप कैसे कर सकते हैं। आप बंगाल देखिए, आप केरल देखिए, आप आप जैसे आप पंजाब देखिए, और बहुत लोग आश्चर्य हो गए कि जो जिस राजनीतिक दल जो इस कानून के लिए या ये संशोधन के संशोधन के लिए वोट दिया, उनका भी लग रहा है हम आज वो सोच रहे हैं हमें ठीक किया कि नहीं किया। हम उदाहरण देता हूँ, सिर्फ शिवसेना नहीं, जनता दल यूनाइटेड, नीतीश कुमार का जो राजनीतिक दल है, शिरोमणि अकाली दल, नवीन पटनायक कुछ लोगों से मिलके बोला नहीं नहीं कुछ आप चिंता मत कीजिए। तो एक तरह से क्या लग रहा है इन्होंने क्या जो एनडीए जो जो एनडीए का गठबंधन का जो भारतीय जनता पार्टी का सहयोगी दल, क्या आज क्या are they in two minds?
देखिए, ऐसा है कि इसकी पृष्ठभूमि हमें समझनी पड़ेगी, बैकग्राउंड क्या है। पहले तो यह है कि सरकार रोज़ झूठ बोलती है। तो इन्होंने ये कहा कि हम NRC असम में करा रहे हैं, क्योंकि एक तो पार्ट ऑफ असम अकॉर्ड था और दूसरा ये था कि सुप्रीम कोर्ट का आदेश था कि NRC कराओ। NRC का हश्र क्या हुआ असम में हम आप जानते हैं इस बात को। लेकिन जो सरकार को सोचना चाहिए था और सरकार ने नहीं सोचा, वो ये था कि बांग्लादेश से जो लोग आए असम में, जिसके चलते असम का छात्र आंदोलन हुआ, वो <clears throat> जो था आंदोलन वो क्या किसके खिलाफ था कि जो लोग आ गए थे असम के अंदर और जिसके चलते असम का चरित्र ही बदल रहा था, उसके खिलाफ वो आंदोलन हुआ अस्सी के दशक में, जिसमें मुसलमान भी थे, बंगाली भी थे और धर्मावलंबी भी थे। तो उनका आंदोलन ये था कि ये हम ये इन सबको आइडेंटिफाई करके बाहर करो। ये नहीं था उसका उद्देश्य या असम अकॉर्ड में कि जो मुसलमान हैं उनको बाहर करो, हिंदुओं को रहने दो। तो इन्होंने NRC कराया। NRC में जाहिर है कि बहुत सारे हिंदुओं के नाम भी आ गए।
हाँ, जो उन्नीस लाख में लगभग ग्यारह लाख हिंदू हैं।
तब कहते हैं, तो हम उसके बाद सरकार ने सोचा कि भाई ये तो हमारा वोट बैंक खिसक जाएगा शायद, तो इसलिए इन्होंने फिर नागरिकता संशोधन कानून के बारे में सोचा। अब नागरिकता संशोधन कानून के बारे में सरकार झूठ रोज प्रतिदिन बोल रही है कि इससे देश में रहने वाले लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है।
नहीं नहीं, ये भी कह रहा है जो छठा शेड्यूल है संविधान में, सिक्स शेड्यूल है, जहाँ पे आप असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, जो वहाँ के जो ट्राइबल डोमिनेटेड एरिया है, और ये भी कह रहा है जि, जितने राज्य में जहाँ इनर लाइन परमिट नहीं है, जैसे अरुणाचल, नागालैंड, मिजोरम, इसमें लोगों का कोई चिंता का कोई कारण नहीं है।
नहीं, और लेकिन असम में नहीं है, इसलिए असम में चिंता करने की ज़रूरत है और सारा इसका केंद्र बिंदु असम ही रहा। लेकिन CAA जो नागरिकता संशोधन कानून, उसको लाने के पीछे मंशा क्या है सरकार की, और इसके पीछे क्या मंशा है सरकार की कि इसके नेता बार बार जोर दे के बोल रहे हैं पार्लियामेंट और पार्लियामेंट के बाहर भी कि हम पूरे देश में NRC लागू करेंगे। कौन सा अकॉर्ड है जो कहता है कि पूरे देश में NRC होना चाहिए? कौन सा सुप्रीम कोर्ट का फैसला है जो कहता है कि पूरे देश में NRC होना चाहिए?
आपने देखा असम में आपके कितना समय लगा, कितना पैसा आपने खर्च किया,
तब और उसके बाद भी कितना बॉस्टअप एक्सरसाइज हुआ वो भी हम जानते हैं।
जैसे हमने 19 लाख लोगों का नाम नहीं है उसमें।
तो इसलिए इसलिए पूरे देश में करने के पीछे इनकी मंशा एकदम स्पष्ट है और उसी का इन्होंने बेस तैयार किया है नागरिकता संशोधन कानून के माध्यम से। दोनों को जोड़कर देखना है। कल प्रधानमंत्री ने विपक्षी दलों को चुनौती दी झारखंड में, हिम्मत है, दम है तो ऐसा करके बोलो, ऐसा बोलो। मैं आज आपके माध्यम से कहना चाहता हूं कि सरकार में दम है तो सरकार घोषणा करे कि हम NRC पूरे देश में नहीं कराएंगे।
तो ये देखिए सरकार जैसे अभी अभी जैसे हमने कहा, आप भी मान लिया हमारा बात, ये सरकार कभी उनका गलत मानने के लिए तैयार नहीं है। आप नोटबंदी कहिए, जीएसटी कहिए, 370 कहिए, तो ये CAA वापस नहीं लेंगे। आप जितना मर्जी आंदोलन कीजिए, सड़क में आप निकल जाइए, आप कहिए वापस लो, वापस लो, काला कानून वापस लो, मगर सरकार तो मानने के लिए तैयार नहीं है।
नहीं, आज मानने को तैयार नहीं है। मैं आपसे एक बात परंजय जी पूछना चाहता हूँ, कहना चाहता हूँ। आज से दो महीना पहले आप और हम यहाँ बैठे हैं, हम लोग क्या सोच सकते थे कि इतना बड़ा छात्र आंदोलन पूरे देश में खड़ा हो जाए?
नहीं, सब लोग आश्चर्य हो गए।
आश्चर्य हुआ ना।
बिल्कुल।
मेरे से लोग पूछते थे भाई क्या होगा इस देश के भविष्य का, और मैं बराबर उनको कहता था देश के लोगों में विश्वास रखो, देश के लोग जो हैं वो किसी न किसी दिन खड़े होंगे जो गलतियां हो रही हैं उसके खिलाफ। अभी तो अर्थव्यवस्था के बारे में हम लोगों ने बात नहीं की और ना ही अर्थव्यवस्था के जो परिणाम होने वाले हैं उसका जिक्र किया। वो अभी धीरे धीरे लोग महसूस कर रहे हैं कि अर्थव्यवस्था में जो गिरावट आई है उसका क्या असर उनके रोज़मर्रे की ज़िंदगी के ऊपर पड़ रहा है।
यशवंत सिन्हा जी, आप वित्त मंत्रालय में आप वित्त मंत्री थे। भारतवर्ष का इतिहास में पहला बार इलेक्ट्रिसिटी, बिजली का मांग कम हो गया, ये कभी नहीं हुई है।
हाँ बिल्कुल, हाँ।
आप जो जो बिजली उत्पादन कर दिया पावर प्लांट, वो अपने जो उत्पादन कम कर दिया, तो इसका मतलब है अर्थव्यवस्था का क्या स्थिति है।
नहीं नहीं, बहुत बहुत ही बुरा है। मैं तो आपको एक छोटी सी बात बताता हूँ। मैं जिस इलाके से आता हूँ, हज़ारीबाग, झारखंड में, वहाँ पर बहुत से लोग ट्रक चलाते हैं क्योंकि वहाँ कोयला का खदानें हैं। तो कोई एक ट्रक है, किसी के पास पांच ट्रक है, किसी के पास दस है, किसी के पास ज़्यादा भी है। हर व्यक्ति ने मुझसे कहा कि उसका ट्रक बैठ गया है, ट्रक बैठ गया, आमदनी नहीं हो रही है, लेकिन उसको इंस्टॉलमेंट देना है, जो उसने इंस्टॉलमेंट पर ख़रीदा था वो बैंक को देना है। बहुत सारे लोगों के ट्रक जो हैं बैंकों ने जब्त कर लिया। तो ये जो गिरावट आई अर्थव्यवस्था में, इसका खामियाजा आप भी भुगतेंगे, मैं भी भुगतूंगा, इस देश की सारी जनता भुगतेगी एक दिन। लेकिन उधर लोगों का ध्यान नहीं जाए, इसलिए सब नौटंकी हो रही है। लेकिन ध्यान उधर जाएगा ही जाएगा, क्योंकि ऐसी कोई व्यवस्था नहीं हो सकती है कि मेरे पेट के ऊपर लात पड़े और मैं उसको महसूस नहीं करूं।
अभी 2019 खत्म होने वाले हैं, क्या देख रहे हैं भारतवर्ष राजनीति में क्या होने वाले हैं 2020 में? एक तो दिल्ली का चुनाव आ रहा है, बिहार का चुनाव आ रहा है, मगर आप क्या लग रहा है ये सरकार अपना गलती मानने के लिए तैयार होंगे, कुछ नया आ, क्या कहते हैं संशोधन लाएंगे, अर्थव्यवस्था में कोई आ, सुधार होने का कोई संभावना है, या जिस तरह से हमने देखा पिछले छः महीना राजनीति इसी रास्ता में आगे बढ़ेंगे?
हमें लगता है कि ये चाहेंगे कि इसी रास्ते चलाई जाए राजनीति देश की, लोगों को भुलावे में भटका के रखा जाए, जो तथ्य हैं उसको छुपाया जाए। आपने हमने मीडिया की बात नहीं की, आज मीडिया क्या कर रहा है नहीं कर रहा है।
आप कहिए मीडिया क्या कर रहा है या नहीं कर रहा है।
नहीं, बिल्कुल झूठ का प्रचार कर रहा है। सरकारी झूठ के प्रचार का साधन बन गया है सेक्शंस ऑफ मीडिया। और हम जो हैं, क्यों उपहास में हम कहते हैं सरकारी चैनल, पहले एक दूरदर्शन था, हाँ हाँ, तो बताइए, तो ये तो लोगों के पास झूठ पहुंचाने का काम मीडिया के माध्यम से ये कर रहे हैं, जिसके ऊपर इन्होंने कई कारणों के चलते अपना आधिपत्य जमा लिया है।
गोदी मीडिया, मोदिया, ये नाम हो गया।
लेकिन ये सब कुछ एक दिन ध्वस्त हो जाएगा। इंदिरा गांधी को भी इमरजेंसी हटानी पड़ी थी, इंदिरा गांधी को भी चुनाव कराना पड़ा था, और उस सतहत्तर के चुनाव में जो हुआ वो हम सब लोग जानते हैं, देखा हम लोगों ने। तो इसीलिए जैसा किसी ने कहा है कि जो अधिनायकवादी प्रवृत्ति के लोग होते हैं, अथॉरिटेरियन प्रवृत्ति के लोग, वो बढ़ते चले जाते हैं, बढ़ते चले जाते हैं। और एक दिन आता है जब वो रेड लाइन क्रॉस कर जाते हैं, जब वो समझते हैं कि नहीं मेरे को तो रोकने वाला कोई नहीं है, फिर वो रेड लाइन आती है उसको भी क्रॉस कर जाते हैं। ये सरकार ने अपने पहले ही वर्ष में दूसरे टर्म के वो रेड लाइन क्रॉस कर लिया है और अब हम देख रहे हैं कि उसका देश में क्या, जनता के बीच में क्या उफान आ रहा है और ये आगे ही जाएगा, पीछे नहीं जाने वाला।
देखिए, विरोधी दल तो अलग अलग रास्ते से जा रहे हैं अलग अलग दिशा है उनकी। आपने सतहत्तर का बात किया, आप पचहत्तर का बात किया, सतहत्तर का बात किया। आप इतिहास के पन्ने के पीछे चले जाइए। आप दूसरी जो विश्व युद्ध खत्म होने के पहले स्टालिन, चर्चिल, रूजवेल्ट इकट्ठा हुए थे क्योंकि हिटलर को रोकना था। आप क्या लग रहे आज भारतवर्ष के अलग अलग राजनीतिक दल, देखिए बंगाल में वाम और Mamata Banerjee का तृणमूल Congress एक साथ काम नहीं कर पाते, मगर आप क्या देख रहे, ऐसा आपका संभावना लग रहा है कि सब लोग इकट्ठा हो जाएंगे?
कभी आपने सोचा था कि केरल में एलडीएफ और यूडीएफ एक साथ किसी मंच पर आएंगे? वो आ गए। तो जब खतरा बहुत बड़ा सामने दिखता होगा तो आपको इकट्ठे आना ही पड़ेगा। उसके लिए बहुत ही आसान फॉर्मूला भी है, जिसको चुनाव के पहले मैंने बताया था कई लोगों को, उस पर अमल नहीं किया विरोधी दलों ने, जिसका खामियाजा उनको चुनाव में भुगतना पड़ा। तो अब इतना बड़ा खतरा है देश के सामने कि उनको साथ आना ही पड़ेगा। और मैं मानता हूं कि इसमें सारे दलों की भूमिका होनी चाहिए। मुख्य भूमिका Congress पार्टी की होनी चाहिए, क्योंकि Congress पार्टी सबसे बड़ा दल है।
क्योंकि आप देख रहे Rahul Gandhi कब यहाँ पे है, कब वहाँ पे है, कभी वो रास्ते में सड़क में निकलने के लिए तैयार है, तो Congress के ऊपर आप निर्भर करेंगे?
नहीं, इसलिए कि सबसे बड़ा दल है, आप हम चाहें ना चाहें, सबसे बड़ा दल तो आज Congress ही है, पार्लियामेंट में भी और कई राज्यों में उनकी सरकारें हैं। तो इसलिए कहीं ना कहीं उनको नेतृत्व प्रदान करना पड़ेगी। अगर वो नहीं करते हैं तो कोई और करेगा, कोई और करेगा, because then Congress also will be consigned to the dustbin of history.
जो NewsClick के दर्शक के लिए आप आपका आखिरी जो संदेश है जरा बताइए, और हम यहीं पे हमारा इंटरव्यू ख़त्म करेंगे।
नहीं, मेरा वही पुराना संदेश है, वो ये संदेश है कि हम अपने प्रजातंत्र में विश्वास रखें, हम लोगों के समझदारी में विश्वास रखें, और बराबर देश की जनता ने जवाब दिया है इस प्रकार की प्रवृत्तियों को लेकर, और इस बार फिर जवाब देने के मूड में जनता है। हमें जनता के साथ खड़ा होना चाहिए।
धन्यवाद यशवंत सिन्हा जी, आपका कीमती समय आपने दिया, और आप देखते रहिए NewsClick.